कि नमस्ते बाइयों मैं हूँ आपका दोस्त कैसे हैं आप लोग आज जो हमारा वीडियो बनाने का मकसद है वो सिर्फ यह है कि काफी लोग हमसे पूछते हैं कि भया आखर मैं ऐसी क्या वज़े रही है कि आप मेकैनिकल इंजिनिंग यह से शामदार केरियर को छोड़के आप इस वकलत के फिल्ड में आ रहे हैं तो सोचा कि आप लोगों को अपनी कुछ व्यक्तिकत जिंदिगे के बारे में कुछ बताएं कि आकर में यह सारी चीजें क्यों होई और मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को लोग अंद तक देखें को कि बहुत से ऐसे परिवार हैं बहुत कि मैंलों के साथ भी गलत होता है जो मरने पे मजबूर हैं जो आत्मत्या करने पे मजबूर हैं साइध ऐसी इस्तिती मेरे सामने भी कई वार आई है और मैंने अपने आपको एक अलग तरीके से ढाल लिया इकिस तरीके से अपने आपको सेफ करना है आप लोगों का बहुत स सपोर्ट किया है आप लोगों के सपोर्ट से आज हम आप लोगों के सामने अपनी बात रख पा रहे हैं मेरी साधी 2011 में हुई थी और साधी अरेंज मेरीट्स थी साधी के कुछ दिनों बाद तो ठीक टक चलता रहा जैसा नॉर्मल था लेकिन साधी के कुछ दिनों बाद से ही यह ट्रैपिंग होने लगी कि प्रोपर्टी वेच कर आगरा जैसी सिटी में रहुआ के चुकि मेरी हम जौब बाहर कर रहे थे तो पॉस्बिल्टी नहीं यह थी ऐसी कि मैं यहां पर आपाऊं और कहीं मुझे उससाब से जौब मिल पाए तो कई सारी कंपनियां छोड़ता रहा परिशान किया गया टौचर किया गया पुलिस से फोन कराया जाता था धंगी दिलवाई आती थ तक क्या मुझे याद है कि मेरा बड़ा विट्टा पैदा हुआ था उसी दिन मेरे हाथ-पैर में परेलिसिस सिंटम्स हो गए इस साइड में तो मैं चन्ने फिने लाइक मेरी इस्तिती थोड़ी सी डगमगा गई थी ऑस्पिटल बढ़ती था डिप लगी हुई थी लाज च पच्छी का जो पुलिस थाना है वो मुझे फोन कर रहा था धंगी दे रहा था कि तो जुट बोल ला है तेरा यह कर देंगे तेरा वह कर देंगे जैसा कि हम उनना आप देखते हैं डेली प्रैक्टिस में यह चीज है क्योंकि आप ठाने में जाएंगे तो थानेदार जो हो महीं जैसी स्तिधी में था मैं भैसी स्तिधी में थाने में आ जाता हूं और दिखाता हूं देखो यह स्तिधीय चैक्च बास्तों मैं यह जो बात जो ऑड़ा ही जारी थी वह सही है समय बीता, मेरे उपर मुकदमे फाइल किये गए, गलत तरीके से मुकदमे फाइल किये गए, उसमें फिर हमारा समझोता हुआ, समझोता हुआ कि हम लोग अच्छी तरीके से घर पे रहने लगे, फिर मैंने कोई अपनी नई जॉब डूड़ी, जॉब करने लगा, वहां भी परिशन कराया गया, मैं मुझे याद है कि मैं उस टाइम पे साइध सुरंदर नगर लिंबडी में था, तो मुझे काफी परिशन कराया गया, और आप लोग जानते हैं कि प्राइवेट कंपनिया कितनी दिर ठुटी देती हैं और इन सब चीजों से बहुत दूर भागती है पिस्तिति नाजब होने लगी, मेरे पिता जी भी मेरे टेंशन में आने लगे कि आखिर में इतनी अच्छी जॉब है, जॉब नहीं कर पा रहा है बंदा और गलत घर से शादी हो गई, इसका मलालो ने हमेशा बना रहा है इसी दोरान क्या होता है कि हमारा चोटा बेटा पैदा होता है, हम उस टाइम पिलिमडी सुरंदर नगर में ही थे, पुलिस से फोन करा के, किसी तरीके से टॉर्चर करके, आखरी में वो भी मेरी जॉब छूट जाती है, हम आ जाते हैं, अपना टीटमेंट वगरा करवाते ह हैं, अपना इलाज बुलाज करवाने के बाद किसी तरीके से हम आगरा सेटल होने की सोचते हैं, कि चलो ठीक है, अब ऐसे ही ठीक, जैसे ही मैं अपने आगरा पोजेक्ट पे आता हूं, तो मेरे कुछ हैसाथ दिन होते हैं, तो मेरे एक्सिडेंट करा दिया जाता है, रहना मैं, इसमें कि मेरी जान भी जाते जाते बच्ची है, और मैं साइध पूरा लत्पत भी था कुन से, उसके बाद मुझे कहीं जॉब नहीं मिली, तो मैंने फिर अपना CCTV फारफाइटिंग का काम स्टार्ट किया, जैसे ही मैंने काम स्टार्ट करते हैं, उसमें भी जैसे ही मै मेरे फादर जब एक्सपायर हो गए, तो मैं चारो तरफ से गिर गया, बहुत सारी जिम्मेदारियां आ गई, क्योंकि इन सारी चीज़ों से मैं कभी गुजरा नहीं था, और बहुत लाड़ प्यार से मैं पला वड़ा, बहुत अच्छी अच्छी जगे पे मैं रहा, नौक मैं भी ठंद करेंग। अच्छी उसी टायम भी डिजैड कर लिया तांकि अब इस तरीकी Vet books के सब्सक्राइबली क्योंकि किस वापटाAl baik जो अच्छी मेरे मशल दरण कर्या犯ा, तो कि सन्फदी को तो संकते को हैं, को ख सब्सक्राइबला छान रहीकप आप कर दी जैसी बेहन की शादी हमने तेह की है तो मेरे इक लाब में पुलिस थाने में शिकाइद दी जाने लगी जब शिकाइद दी जाने लगी तो इधर से जब नोटिश जाता है मेरे पास 14 जनवरी 2018 के लिए नूर्टिश जाता है लेकिन क्या होता है कि पुलिश जो होती है वो हमारी सिष्टर की जो शादी हो रही थी इसके मंडप में आके खड़ी हो जाती एक तरह बढ़ाय चड़ती है एक तरह मंडप नहीं तो इस्तिती बहुत ज्यादा कंभीर हो गई थी मेर लड़े भी मातं जा चाया होगा था लेकिन किसी तरीके से आनन्फणन में चीजह सौट आउट हूई है हमने लड़की की बिदा करी बिदा करने के बाद मैं थाने में गया कि ऐसा मैंने कौन से रांभा चार दिया था जिस तरे किसे मनला मेरे घपर दविष्ट दी just है जै сам से मैं कोई आतंगबादी हूँ खेर वो पीक समय था क्योंकि मुझे सिश्टर की शादी भी करनी थी और इन सारी चीज़ों से निकलना भी था उसके बाद मैंने देखा कि यार जिस तरीके से इन्हों ने मेरे को टॉर्चर किया है यह पता नहीं अपनी पुलिस की बड़ती का गलत रॉल दिखाते हुए पता नहीं कितने लोगों को टॉर्चर करते होंगे फिर मेरे दोस्त हैं जो जो ऐसे किसी से पीडिक थे उन लोगों ने सजेस्ट किया है मेरे हाई कोट के जो वकील साहब है स्री बिने कुमार पंडे जी और मेरे आगरा कोट के जो वकील साहब है स्री अरविंत कुमार पुसकर जी और मेरे यार दोस्तों वजे सजेस्ट किया कि जब तुम्हें यही चीज गर नहीं है जब तुम्हारा नया जीवन जैसा हुआ है तो फिर इसी छित्र में आ जाओ और उनके लिए लड़ों जो फसे हुए हैं क्योंकि मैंने देखा कि मुझे पुलिस ने किस तरीके से टॉर्चर किया किस तरीके से परिशान किया और मेरे पिता जी की आगवी ठंडी नहीं हो पाई थी और लोग मेरे उपर दबाब बनाने लगे थे मुझे चारों तरफ से गेर लिया केसिस हुए महीम चलती गई मेरी आप लोगों का सयोग मिलता गया थोड़ा डगमगाया आप लोगों ने मेरा सपोर्ट किया अर्थिक सपोर्ट भी किया ऐसी बात नहीं मेरे एक तरफ मेरे बच्चों की जिम्मेदारी मेरे उपर कोट ने शौपी होई थी एक तरफ घर की के पारे में जिम्मेदारी थी एक तरफ एक कोट के चरी केस इनकी जिम्मेदारी थी मुझे नहीं लग रहा था कि मैं सफर कर पाऊंगा लेकिन आप लोगों ने मेरा वास्ता में सयोग दिया आप लोगों मुझे हमेशा खड़ा रखा और उसी टाइम मैंने यह सोच लिया कि नहीं मैं जब भी केस डढ़ूंगा तो न्याए हिद के लिए लड़ूंगा लोगों को न्याए दिलाने के लिए लड़ूंगा और कोशिस करूंगा कि किसी के साथ गलत नापू पैसा तो मैंने जॉब में भी कमाया था वो अपना नहीं हुआ मेरा एक सौक जैसा बन गया है पढ़ना और मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरा सपोर्ट करें क्योंकि मैं आगरा मेरे रहरा मौनी सुनाए और मेरे पास हर तरीकी के लोग आते हैं मेरे घर पे आते हैं रुखते हैं जैसा मैं खाता हूं वैसा उनको खिलाता हूं जैसे मैं स मेरे इंटेंशन सिर्फ यह है कि कोई मावा कोई भुजुर्ग रोए ना रेशान ना हो किसी को आत्मत्या करने तक की नौबत ना आए बकी का प्रोपेशनल नौन प्रोपेशनल लेन देन ये सारी चीज़े अपनी जगे ठीक हैं आप लोगाने मेरा काफी सपोर्ट किया है तो इस तरीके से मेरी लाइफ में एक नया टन आया फिर मैंने डेसाइड किया कि नहीं कानून की शेतों चलते हैं पढ़ता गया, इंटरेस्ट आता गया, लोगों से मिलता गया, अपने अधिवक्ता भाहियों का मेरे जीवन में बहुत सपोर्ट रहा है मेरे एक चाचा है, उनका बहुत सपोर्ट रहा है मेरे बच्चे दिन पे दिन बड़े होते चले गए हाँ, भे सक मैं बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पाया, मैं सब्ले का साथ 30 साल उनने आपउशन करा पाया, बहुत मुशकलेस, लेकिन और मैंने बहुत लोगों को बचाया है, बहुत लोगों के लिए मैंने महनत किया, और मेरे लिये किसी 1 की जिन्दिकी कर बच जाये, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है मैं यह समझता हूँ कि मेरा जो इंजिनिंग केरियर जो है वो मेरा सफल हो गया तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है मेरे बारे में कौन क्या कुछ बोलता है क्योंकि मैंने जो महसूस किया है अपने लाइप में मैंने जो चीजें जेली है उस सिर्फ मैं ही जानता हूँ और जो लोग फेस्बुक पे एक दूसरे को जो सला मस्वरा करते है अच्छी बात है करो लेकिन उससे बंदा इतना कन्फ्यूज हो जाता है कि वो सोच नहीं पाता है कि आखिर में करना क्या है और जब तक वो सोचता है तक तक वो डेमेज हो जाता है तो मैंने बहुत मजबूत अपने आपको किया बहुत सारी जिम्मेदारियां आई आप लोगों को भी देखना है आप लोगों के काम करता रहता हूँ अज रात के 6 बज़े तक मैं सोया नहीं लोगों के लिए देख रहता मैं रात के 5.30 मज़े तक इसलिए नहीं सोता हूँ पता नहीं ऐसा इमर्जनसी वाला कही कॉल ना आ जाए क्योंकि कई वारे से कॉल आएगी हम या सुसाइट करने जा रहे हैं मैं बचा हो हमें ये करो मैं क्या करना चाहिए मैंनों उसे घंटो घंटो बरबात की इसलिए एक हविट जैसी पड़ गई है कि अब नीद नहीं आती अगर आप लोगों को हमसे मिलना है तो आप लोग हमसे आगरा में मिल सकते हैं और मेरी ये महीम है मैंने अपने केडियर को खोया है मैंने अपने पिता को खोया है मैंने अपना धन, सम्मान, मान, सम्मान सब कुछ हो दिया है मैं कल भी 0 पे था आज भी 0 पे हूँ बस जो आप लोगों का थोड़ा बहु पर सपोर्ट मिल जाता है बस उससे ही आगे कारवा बढ़ता चला जा रहा है और वो भी मेरी जिम्मेदारियां को पूरा नहीं कर पा रहा है, मैंने तीन साल बाद अपने बच्चों का एड्मिशन करवा पाया है, खलती थी यह बाद, इसलिए मेरे बारे में कोई गलत अपवा भी ना फेलाएं, क्योंकि मैं उस तरीके से नहीं कर रहा हूं, आपने मेरा कोई भी वीडियो अठाके देखना आपको समझ में आ जाएगा, मैं जो फाइल पर चलता हूं, उनकी प्रेक्टिकल चीजें आप लोगों तक पहुचाने के कोशिस करता हूं, कि अगर मैं ना भी नहूं तो आपको कम से कम यह चीजें, पता चल जाएगा।